11 अगस्त को sunny deol और akshay kumar की फिल्में क्लैश करने वाली है बॉक्स ऑफिस पर। gadar 2 के सामने ओ माय गॉड 2 पीछे है, ये तो क्लियर कट साबित हो गया है क्योंकि gadar 2 की एडवांस बुकिंग ही शानदार है और gadar 2 ऑलरेडी ओ माय गॉड 2 को पीछे छोड़ चुकी है। लेकिन अब गदर और ओ माय गॉड 2 दोनों को पीछे छोड़ दिया है एक दूसरी फिल्म ने जो इन दोनों फिल्मों के सामने रिलीज हो रही है और इस फिल्म ने ताबड़तोड़ अब तक 6 लाख से ज्यादा टिकट्स की एडवांस बुकिंग कर ली है। जहां एक तरफ sunny deol की फिल्म gadar 2 की एडवांस बुकिंग अब तक 83,300 के आसपास हुई है, वहीं इस फिल्म की 6 लाख से ऊपर टिकटें बिक चुकी है और जिस दिन ये फिल्म रिलीज हो रही है उस दिन कई सारे ऑफिसेज में छुट्टियां दी गई है। ऐसा होना स्वाभाविक भी है क्योंकि फिल्म रिलीज हो रही है थलाइवी rajnikanth की। जी हाँ, सेम टाइम पर rajnikanth की फिल्म jailer रिलीज होने जा रही है और jailer के ऑलरेडी 6 लाख से ऊपर टिकट्स बिक चुके हैं। jailer फिल्म जिस दिन रिलीज हो रही है उस दिन बेंगलुरु, हैदराबाद, विशाखापट्टनम के कई ऑफिसेस में छुट्टियां डिक्लेयर कर दी गई है। जब भी थलाइवी rajnikanth की फिल्म रिलीज होती है तो उनके फैंस इस दिन को एक फेस्टिवल के तौर पर सेलिब्रेट करते हैं। इस बार rajnikanth के लिए तैयारी और इतनी ज़बरदस्त की गई है, ना सिर्फ एडवांस बुकिंग शानदार हुई है बल्कि फिल्म की ओपनिंग भी बहुत ही शानदार होने वाली है। जिस तरह की एडवांस बुकिंग है, ऐसे में rajnikanth की फिल्म jailer अभी रिलीज भी नहीं हुई है और उससे पहले ही वो sunny deol की gadar 2 को पीछे छोड़ चुकी है। जहां एक तरफ sunny deol और akshay kumar दोनों ही अपनी अपनी फिल्म को प्रमोट कर रहे हैं, अपने हिसाब से ऑडियंस को लुभा रहे हैं। sunny deol इंडिया के अलग-अलग प्लेसेस पर जा रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, gadar 2 का प्रचार कर रहे हैं। वहीं akshay kumar ने घर बैठे एक स्मार्ट तरीका अपनाया है, वो ओ माय गॉड 2 की टिकट के साथ अपनी जो कपड़ों की ब्रांड है उसका 200 रुपए का वाउचर फ्री दे रहे हैं, यानी कि डिजिटल प्रमोशन वो अपने लेवल पर कर रहे हैं, लेकिन इन सभी को पीछे छोड़ दिया है थलाइवी rajnikanth ने। आपको क्या लगता है, क्या rajnikanth की फिल्म jailer के सामने gadar 2 और ओ माय गॉड 2 टिक पाएगी?